Hello friends, welcome to stay update. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 4 जून 2020 के जो आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन रहेंगे, जो कि फ्रेंड्स आपके आने वाले हर अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और बेनिफिशियल फ्रेंड्स रहेंगे। तो इस वीडियो में फ्रेंड्स हम 4 जून 2020 के टोटल 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे और क्वेश्चन से रिलेटेड जो फ्रेंड्स आपकी फैक्चुअल इंफॉर्मेशन रहेगी वो भी फ्रेंड्स हम इस वीडियो में कम से कम टाइम में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे शुरू करते हैं कि 4 जून 2020 के आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या रहेंगे। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 1 देख सकते हैं, Who has been appointed as the Chief Executive Officer of Food Safety and Standard Authority of India? तो यहां पे फ्रेंड्स आपको याद रखना है कि जो recently chief executive officer appoint किया है Food Security and Standard Authority of India में अरुण सिंघल। तो इनका नाम फ्रेंड्स आपको याद रखना है, एग्जामिनेशन में आपको ये पूछा जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट यहां पे आप क्वेश्चन नंबर 2 देख सकते हैं। Recently, the Union Cabinet has approved the renaming of which port trust as Shyama Prasad Mukherjee Port Trust. तो यहां पे आपको याद रखना है कि रिसेंटली यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया कि जो कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट रहेगा इसको दोबारा से रिनेम करके श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट इसका नाम जो है वो फ्रेंड्स रखा जाएगा। तो आपको यहाँ पे याद रखना है यदि आपसे पूछा गया एग्जामिनेशन में कि आपका श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट जो है वो कौन से ट्रस्ट पोर्ट को जो है वो रिनेम किया है, वो आपको याद रखना है कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट को। उसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 फ्रेंड्स देख सकते हैं। Who inaugurated the first Khelo India program जिसका नाम है physical education and community coaching. तो यहां पे आपको याद रखना है किसने फ्रेंड्स इस प्रोग्राम को लॉन्च किया है, जो कि फ्रेंड्स आपका ये पहला खेलो इंडिया का प्रोग्राम रहेगा, किरण रिजिजू। तो ये जो फ्रेंड्स आपके किरण रिजिजू हैं ये आपके यूनियन मिनिस्टर जो है वो स्पोर्ट्स के मिनिस्टर हैं, ये फ्रेंड्स आपको यहां पे याद भी रखना है। उसके बाद यहां पे आपका क्वेश्चन नंबर 4 आप यहां पे देख सकते हैं। Which e-booklet has brought out by the Ministry of Information and Broadcasting highlighting the key achievement during PM Modi's second? आपको उस ई बुकलेट का नाम याद रखना है जो कि Ministry of Information and Broadcasting के द्वारा लाई गई है। तो यहाँ पे आपका जो ई बुकलेट का फ्रेंड्स नाम है वो आपका यहाँ पे 1 ईयर ऑफ मोदी 2.0 जो कि सेकंड टर्म का है, टुवर्ड्स सेल्फ रिलायंट इंडिया। तो ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट हो सकता है। उसके बाद आप यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 5 देख सकते हैं। Recently, which company has launched 60 new internet satellites into orbit using another Falcon 9? तो यहाँ पे आपको कंपनी का नाम याद रखना है जिसने रिसेंटली 60 न्यू इंटरनेट सैटेलाइट्स को लॉन्च किया है, स्पेस एक्स।
उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स देख सकते हैं। What is the name of new initiative launched to conduct a skill mapping exercise of the returning citizens under the Vande Bharat Mission? तो यहाँ पे आपको उस नए इनिशिएटिव का नाम याद रखना है जो फ्रेंड्स रिसेंटली लॉन्च किया गया है, जो कि फ्रेंड्स बेनिफिशियल रहेगा जो सिटीजन्स वापस दोबारा में इंडिया में आए हैं उनके यहाँ पे जो स्किल को मैप करने की एक्सरसाइज की जाएगी फ्रेंड्स वो आपकी इस इनिशिएटिव के अंडर अंडर जो है वो फ्रेंड्स कंडक्ट की जाएगी। तो यहाँ पे आपको नए इनिशिएटिव का नाम याद रखना है स्वदेश। उसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन देख सकते हैं। Recently Ravish Kumar has been appointed as India's next ambassador to which country? तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि रिसेंटली रवीश कुमार जी को इंडिया का नेक्स्ट एम्बेसडर फिनलैंड का फ्रेंड्स अपॉइंट किया गया है। तो यहाँ पे आपको ये भी फ्रेंड्स यहाँ पे याद रखना है। उसके बाद आप यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट देख सकते हैं। From which country is Rafale expected to arrive in India by July 2020 end? तो जुलाई 2020 के एंड में फ्रेंड्स राफेल जो आपकी डील है फ्रांस के साथ वो इंडिया में अराइव हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि जो राफेल डील है वो आपकी कौन सी कंट्री से रिलेटेड है, फ्रांस। उसके बाद आप यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन देख सकते हैं। Who has been appointed as the next Indian High Commissioner to Papua New Guinea? तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि जो इंडिया के नेक्स्ट हाई कमिश्नर है पापुआ न्यू गिनिया के, ये यहाँ पे सुशील कुमार सिंघल को अपॉइंट किया गया है। उसके बाद फ्रेंड्स आज के करंट अफेयर का आप लास्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, question number ten. Which ministry has launched a scheme जिसका नाम है पीएम स्वनिधि। तो इस स्कीम के अंडर फ्रेंड जो माइक्रो क्रेडिट जो स्कीम रहती है, यानी कि वेंडर्स को उधार दिया जाता है, उनको पैसे दिए जाएंगे अपने बिजनेस को दोबारा से रिस्टार्ट करने के लिए। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि ये जो आपकी पीएम स्वनिधि फ्रेंड्स योजना है ये आपकी कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च की है, ministry of housing and urban affairs. तो ये फ्रेंड्स आपकी यहाँ पे कंप्लीट 4 जून 2020 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन रहेंगे, जो कि फ्रेंड्स आपके आने वाले हर अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और बेनिफिशियल फ्रेंड्स रहेंगे। तो ये सभी क्वेश्चन फ्रेंड्स आपको डायरेक्टली एक पेज पे मिल जाएंगे। उस पेज का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्टली दे दूंगा। उस पेज से आप सभी क्वेश्चन को फ्रेंड्स अपने मोबाइल में डाउनलोड भी कर सकते हैं। Thank you friends.